हेलो एविवान वेल्कम टू लर्न वेदेख्यू आज हम विंडोस 7 की वर्यूबिलिटी को एक्स्प्लॉइट करेंगे इटर्नल ब्लू वाली को अब यह जो एक्स्प्लॉबिलिटी है यह विंडोस 7 के अंदर बिल्ट इन है और यह जो है हाकबल है और अभी हम इसको हैक करके भी दिखेंगे तो इसके एक एक जामपल है जो लोग विंडोस 7 यूज़ करते हैं तो उनके लिए यह चीज़ देंजर्स हो सकती है कि पूर इंस्टेंस वह स्टूडेंट हैं वह अपनी उनिवस्टी में जाते हैं या रेस्टरान या पर क्योंकि विदिन सेम नेटवर के हैक होती है तो वो जो है वो फिर आपकी वेंडोस 7 जो है वो कॉम्प्रमाइस हो जाएगी तो इससे बचने के लिए आप काईड़ी अपने लैप्टॉक्स को अपग्रेड करें या आप अप अपट लिस्ट विंडोस 7 से अपग्रेड क के विंडोस 10 भी चले रहे हैं तो हम अब ही लिखेंगे सबसे पहले सबसे पहले हम जो है वो चेक करेंगे कि हमारी आई-पी किया है हमारी काली निक्स की आई-पी जो है 192.168.36.105 है नेक्स्ट अब हम इसको क्लियर स्क्रीन करते हैं यहां पर हम एक एन्माप ही क्मांड सकाने विडियो मेंगे नेटवर्कन स्कैनर है इसकी जह है वो वीडियो बन जाएगी कि हम नेटवर्क को सक्केन कि संद कर सकते हैं औरगे इसकी देटेल के अदर फर में पॉर्टन कश्रीं कमांड शन्हां मैं यो इसको है ilgili नेक्स्ट अ-फिन-पी इस्तिaccord वान रूर्य प करेंगी जाके और जो है उसके रिश्पान्स खlords Hudson कुलेकर के लिए क्या है कि लाके देगी एकॉन से इस टाइम डिवाइस या एक्टिव होस्ट जो एक्टिव हैं वह हम इलाके वह बता देगी कौन-कौन से एक्टिव होस्ट से अभी यह लेकर आ रही है और स्कैनिंग चल रही है सो जैसे कम्प्लीट होती है तो मैं आप लोगं को आगे स्केवारे में बदाता हूं सबसे पहली चीजिज्ब है यह हमारी नेटवर्क की लिए इसके बाद हमारा शेक्ट म क्या रहा है और उसके पाद एक वह हमारे विक्टम की आरी और हमारी 105 काली आविकी ती तो पीछे जो बची वह यह वाली 109 का लिनेक्स की आइपी बची तो यह दो जो हैं यह हमारे नेटवर्क अड़ेप्टर की होती है और एक जो है वह नेटवर्क की आइपी होती है जो कि हमारे राव पर गया रहे होती है स्क्रीवर्क अपर हम यहां पर मैं लिकें में टैनल वाली 10 को एक्स्प्राइट करें गे और ताके हम अपने विंडोस 7 जो हमारे राइट हैट पर स्क्रीन पर आप में दिख रहें इसको हम एक्षुली हाक करेंगे तो इसमें आपको एंटिवारस बजाता नहीं है पहले में बताता चलूंकि आपको एंटिवारस लगावा भी होगा तो भी जो है यह हाक हो जाता है नेटवर्क की तुरूंड फाइल जो नैटवर्क की थिए उर्वाडियिटी फाइन आट होती है तो ही जहा हुआ हुआ यहाँगा यह प्री आपकी फाइल्स को देख रहा होता है ms17-010 यह इसकी वरिबिलिटी का पैच है और मैंने पास यहां पर आ रहा है जिरो और मैं यहां पर यूज कर से हूंगा यूज आइदर आई यूज 01234 लिकित में यहां पर चुहूं यह भी लिख सकता हूं जो इसका नाम है यह भी लिख सकता हूं आइवल ट्राइट अपी दिस और मैं यहां पर आकर चुहूं इसको पेस्ट कर दूंगा और मैं इसको एंटर करूंगा और मेरे पास जो डिफॉल्ट पेलोड मेरे पास सेट हुआ है वह यह वाला हुआ है यहां पर और मैं आपर करणा और आप्शन सो आपश्ट अपनों को दिखाने के लिए था करना के यह तो हम यहां पर आरह रहा है ह्-a-r-host इसको आम हैक करना जारहे है required yes, तो हमने उसकी अपनी जो remote host है, जो Windows 7 की IP है, वो हमने यहाँ पर देनी है, और L host के अंदर हमने अपनी काली Linux की IP देनी है, जो के हम यहाँ यहाँ पर यूज कर रहे हैं, तो मैं यहाँ पर करूँगा set r hosts, अब मैं यहाँ पर r hosts, इसलिए लिखूँगो कि यहाँ पर r hosts लिखाव एक s का एजाफ़ा है, तो यहाँ पर भी हम यहाँ पर लिखेंगे यही, 192.168.56.56.109, यह मेरी Windows 7 की IP थी, set l host और मैं यहाँ पर करूँगा 192.168.56.105, और मैं यहाँ पर इसको l host का IP दे दूगा, and I am going to exploit it, exploit और हम जो है, वो इसको scan करेगा, चेक करेगा, host is likely vulnerable to MS 17.010, वो attempt कर रहा है इसको hack करने की, और आप देख सकते हैं कि Windows 7 में, जो user है, उसको बिलकुल पता नहीं चल रहा, कि कोई machine उससे connect होने जा रही है, या कुछ कोई indication वो Windows 7 जो है, वो नहीं देगी, तो अब भी देख लेते हैं, हमारे पास meet or peter का session आ जाना चाहिए, तो उसके बाद जो है, वो हमें actually, जो है, वो इसकी access मिल जाएगी, Windows 7 की, as you can see के हमें meet or peter का session मिल गया है, हम यहाँ पर system info करेंगे, sys info and we are in the Windows 7 operating system, और यहाँ पर उसके computer का नेम भी आ रहा है, मैं pwd करता हूँ present working directory, imc in windows 3 system 32, तो मैं cd dot dot करता हूँ, मैं फिर pwd करूँगा, मैं फिर cd dot dot करूँगा, मैं फिर pwd करूँगा, मैं यहाँ पर ls करूँगा, और यहाँ पर हमारे पास आ रहा है users, तो मैं यहाँ पर करूँगा, cd users, यूजर्स और मैं यहाँ पर pwd करूँगा, और फिर ls करूँगा, और मेरे पास यहाँ पर आ रहा है मलेक माज, तो मैं आपर CD मलेक मास करूंगा, एंटर करूंगा, और मैं आपर PWD करके, मैं यहाँ पर दुबारा LS किया, तो मेरे पास यहाँ पर आ रहा होगा, डेस्टॉप मैं इसको स्ट्रॉल अप करूंगा, और यहाँ पर मेरे पर डेस्टॉप आ रहा है, जो सिस्टम है वो कॉंप्रोमाइज हो चुका है, MKDIR और मैं यहाँ पर लिखूँगा, हाक्ट और आज यू कें सी के मेरे पास, Windows 7 में एक हाक्ट के नाम से फोल्डर बन गया है, तो मैं इसी तरह से में CD, सॉरी, मैं इज़र आता हूँ, और मैं CD, hack लिखता हूँ, और मैं यहाँ पर PWD और LS करता हूँ, तो मैं यहाँ पर आपनों को एक और फाइल को रिएट करके बतायता हूँ, तो मैं यहाँ पर लिखूँगा, edit, hack.txt, और मैं यहाँ पर मेरे पास, चोहें वह एक्षिदी एडिटर खुल गया, I will press I over here to insert, you are hacked actually, और मैं escape की की आपर प्रेस करूँगा, colon X, colon X डालूँगा मैं यहाँ पर, escape की की प्रेस करके, control X प्रेस करूँगा, you are hacked actually, this is the file, और escape, control X, colon X में एंटर करूँगा, और यहाँ पर आप देख सकते की यह, जो है वह actually hacked की फाइल यहाँ पर बन गई है, और यहाँ आपर लिखावा आग है, so this is the eternal blue variability for the windows 7, so if you are using windows 7, try to upgrade your laptop, or at least windows operating system to windows 10, और that's it for today, अगर आपनों को यह वीडियो लाइक, अगर आपनों ने वीडियो लाइक की है, तो बहुत मिर्वानी, और इसको जरूर बेरे चैनल को सब्स्राइब करें, thank you so much for watching this video, Allah आपे सब तखाल रखे यहाँ,